Hello बच्चों, सभी को नमस्कार। आज का हमारा लेक्चर दोबारा Numerical प्रॉब्लम होने वाला है, जिसमें Electric field से रिलेटेड Numerical प्रॉब्लम हम सॉल्व करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो देखिए, इस प्रकार से हमें एक वर्ग दिया हुआ है। पीछे भी की थी हमने प्रॉब्लम, आज कुछ अलग हम कर रहे हैं, एक नई प्रॉब्लम। ये ए, ये बी, ये सी और ये डी, और इसकी साइड हमें दे रखी है ए। वर्ग की साइड कितनी है, ए है। अच्छा, यहाँ प्लस क्यू आवेश है, यहाँ प्लस क्यू आवेश है, यहाँ माइनस क्यू आवेश है और यहाँ माइनस क्यू आवेश है। पहले क्या थे, यहाँ सभी जगह प्लस प्लस थे, लेकिन आज चेंज कर दिया, यहाँ प्लस प्लस और यहाँ माइनस माइनस। और हमसे पूछा गया कि इसका जो ये मूल बिंदु यहाँ है, ठीक है, इसके सेंटर में, वर्ग के केंद्र में, सेंटर में इन चारों आवेशों के कारण कुल विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी होगी। यानी कि इसके, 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 इन चारों के कारण यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी होगी। तो सबसे पहले हम सोल्व करें तो इसको बिंदु मान ले ओ, ये ओ बिंदु केंद्र, तो ये दूरी हम ज्ञात करेंगे ओ से ए तक की, वही ओ से सी तक की, सब बराबर हो जाएंगी। तो ओ से ए तक की हम निकालें तो ओ ए इक्वल्स टू कितना होगा, ओ ए इक्वल्स टू होगा ए सी बाई टू, यानी कि ए सी का आधा हो जाएगा। अब ए सी कितना है, तो ए सी हम निकालें तो ए सी का स्क्वायर इक्वल्स टू, देखिए इस ट्रायंगल में से हम निकाल सकते हैं, ये हमने ट्रायंगल ले लिया ये वाला, तो ए सी स्क्वायर कितना हो जाएगा, A square plus A square, कितना हो जाएगा, A square plus A square, A square plus A square, तो कितना हो गया A C square equals to two A square. तो ए सी कितना आ गया, ए सी आ गया अंडर टू ए, ए सी की वैल्यू आ गई अंडर टू ए के इक्वल। तो ओ ए कितना है, ओ ए ए सी का आधा है, तो ओ ए हमारे पास आ जाएगा अंडर टू ए अपॉन में टू, यानी कि ओ ए इक्वल टू आ गया ए अपॉन में अंडर टू के इक्वल। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ ओ ए की वैल्यू, ओ बी की वैल्यू, ओ सी की वैल्यू और ओ डी की वैल्यू सब इक्वल है, कितनी है, ए अपॉन अंडर टू। ये वैल्यू हमारे पास आ चुकी, इनकी हमें आवश्यकता पड़ेगी, इसलिए पहले ही हम इसको सॉल्व कर चुके हैं। तो अब इसको सॉल्व करते हैं, क्या हमसे पूछा है, क्या उसका रिजल्ट आने वाला है। तो देखिए ये प्लस, तो प्लस के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता बाहर की ओर होती है, यानी कि इधर की ओर होगी। तो ये हमने लिख दिया ई ए की दिशा, किसकी दिशा? ई ए की दिशा आ गई इस दिशा में। अच्छा, ये बी है, ये प्लस है, बी के ऊपर प्लस है तो इसके कारण भी जो दिशा होगी बाहर की ओर, यानी कि इस दिशा में, इसको हमने लिख दिया ई बी की दिशा। ठीक है, यहाँ माइनस क्यू आवेश है और माइनस के कारण इधर की ओर होगी दिशा, तो इसके कारण इधर हो गई, उसको हमने लिख दिया ई डी, जो डी पर आवेश रखा हुआ है उसके कारण दिशा। यहाँ भी माइनस है तो इसके कारण इधर दिशा हो जाएगी ई सी, यानी कि सी पर जो आवेश है माइनस आवेश, उसके कारण ये दिशा हो जाएगी। तो दो तो इधर आ रही हैं, दो इधर आ रही हैं, और इन दोनों का रिजल्टेंट यहीं आएगा, इन दोनों के बीच में आएगा। कैसे आएगा सॉल्व करते हैं हम। तो सबसे पहले हम ई ए, ई बी और ई सी की वैल्यू निकाल लें। तो ई ए कितना होगा, E A equal to, formula क्या होता है लिख देता हूं मैं यहाँ पर, बिंदु आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के क्यू अपॉन में ए स्क्वायर, ये या आर दूरी हो तो आर स्क्वायर हम उसको लिख देते हैं। क्या लिख देते हैं? Are square. इसी सूत्र का हमें यूज करना है। लास्ट के लेक्चर में भी हमने किया था, बार बार इसी फॉर्मूले का यूज हो रहा है अभी तक, तो आगे हम पढ़ेंगे, बाद में देखेंगे अलग फॉर्मूले आते हैं या फिर इसी का हमारा काम चलता रहेगा। तो ई ए की वैल्यू क्या होगी, देखिए आवेश कितना है क्यू, तो के क्यू, और दूरी कितनी है ओ से ए तक की दूरी, कहाँ से ओ से ए तक की दूरी। अच्छा ओ से ए तक की दूरी तो ये लिखी हुई है यहाँ पे, कितनी है ए अपॉन रूट टू, तो कितना आ जाएगा ए अपॉन में अंडर रूट टू का स्क्वायर। तो ये लिखा जाएगा के क्यू अपॉन में ए स्क्वायर अपॉन टू, और टू कहाँ जाएगा ऊपर मल्टीपल में, तो ई ए हमारे पास आ गया टू के क्यू अपॉन में ए स्क्वायर, यानी कि ए ए की वैल्यू, ई ए की वैल्यू हमारे पास टू के Q upon A square आ गई। अच्छा अब ई बी की वैल्यू देखिए, ये दूरी समान है, आवेश भी प्लस क्यू है तो समान है, तो ई बी की वैल्यू भी क्या आ जाएगी हमारे पास, ई बी की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास इसके इक्वल टू के क्यू अपॉन में ए स्क्वायर। अच्छा ई सी की वैल्यू कितनी आएगी, देखिए ई सी की वैल्यू, ई सी इधर है, दूरी यहाँ से यहाँ तक की कितनी है, ये रही सेम दूरी है, आवेश माइनस है, माइनस के कारण दिशा इधर हो जाएगी, लेकिन आवेश परिमाण तो क्यू ही है, तो इसके कारण भी इतना ही आएगा, कितना आएगा टू के क्यू अपॉन में ए स्क्वायर, और यही वैल्यू किसकी आ जाएगी ई डी की आ जाएगी, किसकी आ जाएगी ई डी की, क्योंकि परिमाण समान है तो कितने आएगा टू के क्यू अपॉन में ए स्क्वायर, ये आ गया। तो अब हम इसको बनाएं तो यहाँ से देखिए इसका डायग्राम, यदि यहाँ पर इसको मैं मिटा देता हूँ इस वैल्यू को यहाँ से मिटा दें। तो यहाँ पर इसका डायग्राम बनाएं कि किस प्रकार से वो कार्य कर रहे हैं। तो यहाँ से देखिए इस प्रकार का रिजल्ट हमें देखने को मिलेगा कि दो विद्युत क्षेत्र की तीव्रताएं इधर हैं, एक तो है ई बी इसी दिशा में है और ई डी भी इसी दिशा में है। अच्छा, इधर है एक तो ई सी है और एक ई ए है, दोनों एक ही दिशा में। तो इन दोनों का योग हो जाएगा इधर और इन दोनों का इधर हो जाएगा, यानी कि इधर मान ले कि ऐसे बनेगा अब हमारा कि इन दोनों का योग आ गया, वो आ गया मान लो ई टू और इधर आ गया ई वन, इन दोनों का योग ये और इन दोनों का योग ये आ गया। और ये एंगल इनके बीच में निकालना है। तो ये एंगल देखिए, ये 45 है, ये 45, तो ये कितने का होगा 90 डिग्री का। ऐसे ये भी 90 डिग्री का होगा, ये भी 90 और ये भी 90, यानी कि ये एंगल हमें चाहिए कितने डिग्री का, 90 का। ये 45, ये 45, तो ये 90, 45 प्लस 45 90 हो गया और 90 180 हो गया। तो एक ट्राइंगल में टोटल एंगल का योग है वो 180 होता है। तो ये एंगल कितना होगा 90 डिग्री, यानी कि इन दोनों का रिजल्टेंट इधर आ जाएगा। तो सबसे पहले ई वन निकालें फिर ई टू। तो ई वन कितना आएगा, ई वन हमारे पास आएगा ई वन इक्वल्स टू, इसके कारण हमने माना दोनों की दिशा एक ही है तो दोनों जुड़ जाएंगे। तो कितना आएगा देखिए, ई वन आ जाएगा हमारे पास E A plus E C, क्या आ जाएगा E A plus E C. अच्छा, ई ए की वैल्यू कितनी है, देखिए ये रही ई ए की वैल्यू यहाँ पर लिखी हुई है टू के क्यू अपॉन में A square plus E C की वैल्यू भी यही है, कितनी है टू के क्यू अपॉन में ए स्क्वायर। तो जोड़ देंगे तो दोनों को तो क्या आएगा फोर के क्यू अपॉन में ए स्क्वायर। ये किसकी वैल्यू आ गई ई वन की। ऐसे ही ई टू की वैल्यू निकाल लें, किसकी ई टू की। तो ई टू की वैल्यू कितनी आएगी, ई टू किस किस के कारण है, ई बी और ई डी के कारण। तो आ जाएगा E B plus E D. अच्छा, ई बी और ई डी हमारे पास बराबर है, ई बी और ई डी क्या है बराबर, ये ई बी है और ये ई डी, तो यहाँ से लिखेंगे ये आएगा टू के Q upon A square plus ये आ जाएगा टू के क्यू अपॉन में ए स्क्वायर। जोड़ दें तो जोड़ेंगे तो क्या आएगा फोर के क्यू अपॉन में ए स्क्वायर, यानी कि ई ए ई वन की वैल्यू आ गई और ई टू की वैल्यू आ गई। तो क्या वैल्यू आई है लिखते हैं, इधर इनको मिटा देते हैं। तो यहाँ से ई वन हमारे पास आया है, कितना आया है ई वन हमारे पास आया फोर के क्यू अपॉन में ए स्क्वायर। ये देखिए ये रहा E one equals to four K Q upon में ए स्क्वायर, और इतना ही ई टू आया है, ई टू भी कितना आया है फोर के क्यू अपॉन में ए स्क्वायर, ये आ गया। और इस प्रकार से वो कार्य कर रहे हैं, इस प्रकार से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा है इस डायग्राम के अकॉर्डिंग। तो अब रिजल्टेंट निकालना है ई वन और ई टू का, किस किस का, ई वन और ई टू का रिजल्टेंट। तो देखिए इसके लिए बता दिया एंगल कितना है 90 डिग्री, दोबारा देख सकते हो इधर लगा ई, ई टू हो गया, इन दोनों का योग, इधर ई वन हो गया, दोनों का योग, और ये एंगल, ये 45, ये 45, तो ये कितना हो गया 90 डिग्री। तो एंगल 90 डिग्री, तो इन दोनों का रिजल्टेंट इधर आएगा, उसको हमने कहा ई नेट। क्या कहा? ई नेट। कितने डिग्री का एंगल है? ये 90 डिग्री का एंगल। तो ई नेट हमें निकालना है, तो समांतर चतुर्भुज नियम से हम लिख सकते हैं ई वन का स्क्वायर प्लस ई टू का square plus twice E one E two cos angle कितना है 90 डिग्री, तो कॉस 90। अच्छा कॉस 90 जीरो, तो ये टर्म तो हो गई जीरो, ठीक है। तो ई नेट कितना बच गया? ई नेट हमारे पास आ गया under root E one square plus E two square. अच्छा ई वन और ई टू इक्वल है, यहाँ से देख सकते हैं E one equals to E two, ठीक है। तो इक्वल है तो इसको लिखा जा सकता है E net equals to under root E one square plus E one square, क्योंकि ई टू भी तो ई वन के इक्वल है, तो यहाँ से ई टू को हम ई वन लिख सकते हैं। तो ये कितना हो गया under root two E one का स्क्वायर, तो ये आ गया अंडर रूट टू इंटू में ई वन, ठीक है। अच्छा ई वन हमारे पास ये रहा, तो ये वैल्यू यहाँ पर रख दें, तो ई नेट कितना आया? ई नेट आया हमारे पास अंडर रूट टू इंटू में फोर के क्यू अपॉन में ए स्क्वायर। तो ये Electric field होगी कहाँ पर? इसके केंद्र में, सेंटर पे, और कौन सी डायरेक्शन में? इस डायरेक्शन में हमने निकाली, यानी कि इस डायरेक्शन में होगी, यानी कि डीसी या ए बी के परपेंडिकुलर हम कह सकते हैं। देखो ये ए बी है और इसकी जो डायरेक्शन आई वो ये आई, तो इसके क्या हो गई? परपेंडिकुलर हो गई। या ऐसे कहीं ये डीसी है और इसके परपेंडिकुलर ये आ रही है इस प्रकार से। तो कितना आया नेट Electric field का मान? Under two into four K Q upon A square, जहां के की वैल्यू हम क्या यूज कर सकते हैं? वैक्यूम के लिए के की value one upon four pi epsilon naught use में ली जा सकती है। तो बिल्कुल सिंपल सी प्रॉब्लम थी, ऐसी ही प्रॉब्लम हमने कूलाम के नियम में भी की थी, लेकिन हमें आना चाहिए, पता होना चाहिए कि Electric field पूछ ली जाए तो हम घबरा जाते हैं। क्यों? क्योंकि हमें कूलाम बल के जो नियम है वो इसमें लागू करने नहीं आते। तो जब हमें लागू करने आ जाएंगे तो यही प्रॉब्लम क्या हो जाएगी, बिल्कुल सिंपल हो जाएगी। अब देखिए और प्रॉब्लम क्या है आगे, इक्विलिब्रियम से रिलेटेड हमने कूलाम के नियम में किया था, तो यहाँ पर भी हम करते हैं। क्या है प्रॉब्लम, समझना और उसको अपने वीडियो को पॉज करके आप सॉल्व करना और फिर मैच करना, रिजल्ट क्या आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो देखो मान लो कि दो आवेश रखे हुए हैं, यहाँ माइनस क्यू आवेश है और यहाँ पर प्लस नाइन क्यू आवेश है।
इस बिंदु, ये बिंदु मान ली ए है और ये बिंदु है बी, और इन दोनों आवेशों के बीच की दूरी मान लो हमें दे रखी है आर। कितनी दी हुई है? आर हमें दे रखी है। यहाँ पर माइनस क्यू आवेश है, यहाँ प्लस नाइन क्यू आवेश है। दोनों आवेशों की प्रकृति अलग-अलग है और ये इन दोनों को मिलाने वाली रेखा है और इनके बीच की दूरी आर है। हमसे पूछा गया है कि वह बिंदु बताओ, यानी कि इन दोनों आवेशों के कारण कोई एक ऐसा बिंदु हमें बताना है कि वह बिंदु बताओ जहां इन दोनों आवेशों के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है उसका जो मान है वो शून्य हो जाए, यानी कि इसके कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता और इसके कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का जो मान है वो कितना हो जाए, जीरो हो जाए, यानी कि इसका और इसका जो विद्युत क्षेत्र आएगा वो बराबर होना चाहिए। तो वो बिंदु कहाँ है? तो दो कंडीशन है कि इसके अंदर हम रखें, इन दोनों के बीच में कहीं होगा, या इस आवेश के पास इधर होगा बाहर, या इस आवेश के यहाँ होगा। तीन कंडीशन यहाँ हो सकती हैं कि इधर वो बिंदु है, या इन दोनों के बीच में कहीं है, या इसके इधर है। ठीक है, कि छोटे वाले जो कम आवेश है उसकी ओर है, ज़्यादा वाला आवेश है उसकी ओर है, या बीच में है। ठीक है, वो हम चेक करें। तो देखिए हमें पता है ऋणात्मक आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो अंदर की ओर और धनात्मक के कारण बाहर की ओर। तो जैसे मान लो कि मैंने ये बिंदु ले लिया, यहाँ पर P बिंदु हमने मान लिया, तो इसके कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा ये हो जाएगी। ठीक है, क्योंकि ऋणात्मक है तो ऋणात्मक के कारण ये हो गई, ये धनात्मक है तो धनात्मक के कारण बाहर की ओर, यानी कि इसके कारण भी इधर, तो दोनों एक ही दिशा में हो गई। ठीक है, तो यहाँ तो जीरो हो नहीं सकती, यानी कि ये बिंदु तो इसमें नहीं होगा, अंदर नहीं होगा। कहने का मतलब यदि ऋणात्मक, एक ऋणात्मक हो और एक धनात्मक आवेश हो तो बीच में विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता है वो बराबर नहीं होगी। तो ये वाला पॉइंट तो कैंसिल। अब मैं यहां पर देख रहा हूं, मान लो कि हमने बिंदु यहां मान लिया, ठीक है। अब देखिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता बिंदु आवेश के कारण होती है के क्यू अपॉन आर स्क्वायर. ठीक है, तो यहां पर देखिए यदि आर का मान बढ़ेगा तो ई का मान घटेगा, क्यू का मान बढ़ेगा तो ई का मान बढ़ेगा। तो ये दूरी देखो, ये दूरी यहां से मान लो एक्स है, कितनी है एक्स, तो यहां से यहां तक की दूरी हो गई एक्स। तो यहां से जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता आएगी वो आएगी मान लो के इंटू नाइन क्यू अपॉन में एक्स स्क्वायर, और ये आ गया क्योंकि दूरी ये है और आवेश कितना नाइन क्यू। यहाँ से हम देखें दूरी कितनी हो गई, आर प्लस एक्स हो गई, कितनी हो गई आर प्लस एक्स. तो यहाँ से हम देखें तो आएगा कि आवेश कितना है क्यू और दूरी कितनी है आर प्लस एक्स का होल स्क्वायर। तो ये ई का मान तो कम हो गया क्योंकि यहाँ ये बढ़ गया, यहाँ ये कम है, तो ये ज़्यादा होगी ये कम होगी, तो यानी कि यहाँ पर भी जीरो नहीं हो सकता। ठीक है, तो अब इधर कोई पॉइंट है, यानी कि यहाँ पर हम कोई पॉइंट माने, तो यहाँ पर देखिए क्या होगा, यहाँ पर हमने बिंदु मान लिया P, ठीक है। अब इसमें आप सोचेंगे कि इसके कारण तो दिशा इधर हो जाएगी और इसके कारण दिशा इधर होगी, ठीक है, माइनस के कारण अंदर और इसके कारण बाहर, तो दिशा विपरीत है लेकिन जीरो नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इसके कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता यहाँ कम होगी और इसके कारण ज़्यादा हो जाएगी। अब इधर की हम बात करें, यहाँ पर कोई पॉइंट हम ले लें, ठीक है, तो यहाँ से देखो मान लो ये दूरी x हमने मान ली, कितनी मान ली, x दूरी मान ली, ये दूरी x है, तो इसके कारण जो होगी वो तीव्रता इधर होगी, माइनस है ना, माइनस के कारण अंदर, और इसके कारण क्या होगी, बाहर इधर हो जाएगी, यानी कि दिशा में तो दोनों क्या है, विपरीत। अब हम दूरी की बात करें तो ये दूरी x है और यहाँ से यहाँ तक की दूरी क्या है, r plus x, कितनी है, r plus x. तो यानी कि ये यहाँ पर कम विद्युत क्षेत्र होगी इसके कारण, क्योंकि दूरी बढ़ गई। देखो यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी हो गई, ये टोटल दूरी, ये दूरी हो गई r plus x हो गई। तो इसके कारण दूरी बढ़ रही है तो इसके कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता घट जाएगी, और ये दूरी कम है तो ये बढ़ जाएगी। तो इसलिए ना तो यहाँ हो सकता और ना यहाँ, तो यहाँ पर होगा। तो कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब ये है कि जो आवेश कम होगा, जिसका परिमाण कम होगा, उस आवेश के पास में वो बिंदु होगा, यानी कि उस आवेश के पास में हमें वो बिंदु मानना पड़ेगा। तो अब इसको सॉल्व करते हैं, समझ में आया होगा अच्छे से कैसे इसको सॉल्व करना है, कहाँ हमें वो बिंदु, पहले बिंदु तो पता होना चाहिए कि कहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो बराबर हो सकती है परिमाण में, और जहाँ पर बराबर हो जाएंगी तो वहाँ जीरो आ जाता है, ठीक है। तो क्या होगा देखिए, अब रखता हूँ मैं, दोबारा बना देता हूँ इसको। ये माइनस क्यू आवेश और ये प्लस नाइन क्यू आवेश, इनके बीच की दूरी आर, इनके बीच की दूरी कितनी है आर। मान लो यहाँ वो पॉइंट है P, जहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या है, शून्य हो रही है, तो ये दूरी यहाँ से यहाँ तक की हो गई मान लो x, इस आवेश से दूरी कितनी है x, तो उस आवेश से दूरी, इस आवेश से दूरी कितनी हो जाएगी, r तो पहले थी प्लस एक्स हो गई, तो r plus x हो गई। अब देखिए इसके कारण दिशा किधर होगी, इधर, क्योंकि माइनस है और माइनस के कारण अंदर की ओर, इसको लिख दिया हमने ई वन, और ये प्लस है तो इसके कारण दिशा ये हो जाएगी, इसको लिख दिया हमने ई टू। अब हमें ई वन और ई टू का मान निकालना है और दोनों का परिमाण बराबर करना है, जिससे हमारे पास x का मान आ जाए। तो देखिए यहाँ पर बिंदु आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता K Q upon R square, बार बार यही फॉर्मूला हम यूज कर रहे हैं, ठीक है। अभी तक इसी फॉर्मूले के ऊपर हमारी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो रही है। तो यहाँ से देखिए इसके कारण हम निकालें ई वन, तो ई वन इक्वल्स टू आवेश क्यू है, दूरी एक्स है, तो कितना हो जाएगा K Q upon X square, ये आ गया। अच्छा, इसके कारण यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है आर प्लस एक्स, आवेश कितना प्लस नाइन क्यू, तो आ जाएगा E two equals to K into nine Q upon में आर प्लस एक्स का होल स्क्वायर। अब दोनों मान क्या कर दें, बराबर कर दें, दोनों का परिमाण क्या कर दें, बराबर, यानी कि ई वन इक्वल्स टू क्या लिखा जा सकता है, ई टू। इसको इधर लेके जाएंगे तो क्या जाएगा, देखिए E one minus E two equals to zero, और यही वो हमसे कह रहे हैं कि इस बिंदु के ऊपर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता इसके कारण और इसके कारण क्या होनी चाहिए, जीरो, तो यानी कि ऐसा लिखा जाएगा। तो यहाँ से क्या जाएगा, E one equals to E two. E one कितना हमारे पास, K Q upon X square plus ये कितना हमारा K into nine, sorry equals to है, equals to nine Q upon R plus X का होल स्क्वायर। तो देखिए के से के कैंसिल हो गया, क्यू से क्यू कैंसिल हो गया, तो यहाँ बच गया वन अपॉन एक्स स्क्वायर, इधर बच गया nine upon R plus X का होल स्क्वायर। वर्गमूल ले लें तो यहाँ बच जाएगा हमारा वन अपॉन एक्स और इधर आ जाएगा थ्री, नाइन का रूट कितना हो जाएगा थ्री, और ये हो जाएगा आर प्लस एक्स। वज्र गुणा कर दें तो कितना आ जाएगा three x equals to R plus X, X इधर आ गया तो three x minus X equals to R, तो ये बच गया two x equals to R, तो एक्स इक्वल्स टू कितना आ गया आर अपॉन टू, कितना आ गया आर अपॉन टू। वज्र गुणा किया, क्या किया वज्र गुणा, तो ये थ्री एक्स हो गया, इधर हो जाएगा आर प्लस एक्स, एक्स इधर ले आए तो three x minus X equals to R, तो ये थ्री एक्स में एक कम हो गया तो two x equals to R, तो x equals to R by two. तो यानी कि यहाँ से कितनी दूरी पर, आर अपॉन टू दूरी पर हम रखेंगे तो दोनों के कारण विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता होगी बिंदु P पर वो जीरो के इक्वल हो जाएगी। तो ये हमारा आज का लेक्चर था जिसमें हमने विद्युत क्षेत्र की तीव्रता से संबंधित प्रॉब्लम सॉल्व की। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स भी करें। Thank you.